रोहतक जिले में कस्बा सांपला के गांव खरावड़ निवासी गंदा पानी पीने पर मजबूर हैं। खरावड़ निवासी महिलाओं ने आरोप लगाया है कि जल घर से गंदे व बदबूदार पानी की सप्लाई की जा रही है, वो भी चार दिन में केवल 10 मिनट। बार बार शिकायत करने के बावजूद भी जलघर के अधिकारियों के कानों पर जूं तक नहीं रेंगती। स्थानीय महिलाओं ने बताया कि गांव में पीने के पानी की गंभीर समस्या है। गांव में सरकारी सप्लाई का पानी नहीं आता, लगभग दो किलोमीटर दूर से पीने के पानी को लेकर आना पड़ता है या फिर खरीद कर पीना पड़ रहा है। इससे पहले गांव में प्राइवेट सप्लाई का पानी आता था जो प्रॉपर तरीके से चल रहा था, लेकिन जब से सरकारी सप्लाई के लिए पाइपलाइन दबी तब से आधे से ज्यादा घरों में तो पानी पहुंचता ही नहीं और जिन घरों में पानी पहुंचता है वहां केवल 10 से 15 मिनट पानी चलता है, वो भी गंदा और बदबूदार। कई बार मौके पर जेई को भी बुलाया गया। विभाग के जेई द्वारा प्रॉपर तरीके से पानी देने का आश्वासन दिया गया।
क्या नाम है कौन से काम की है?
मैं किलाड़ गाँव की बबली।
क्या नाम है? बोली पानी की क्या समस्या है?
पानी आता है कौन है जी कती ना पाँच दिन में एक बार दस मिनट छोड़र कती इसा बूंदा काला पानी आवे है।
कतिये नहीं आता। गंदा पानी आवा है।
घना गंदा पानी बाल का कलर जी और होगी।
पानी बाबत की तो शिकायत नहीं करी किसी अधिकारी ने?
करी थी शिकायत जेई धोरे।
फिर क्या बोले?
जेई ने तो कही थी खुद पानी वाले तो अब भाई पानी थोड़ा ज़्यादा छोड़ दिया करो पर जेई की कोने मानता वो।
हाँ।
जेई आ जाए तो छोड़ दे ज़्यादा पाछे फिर उड़े आ जाए।
कुल कितनी देर तक पानी आता होगा?
दस मिनट।
बस वो भी चार दिन में।
हाँ चार हाँ चार दिन में। और कति फिर और पानी।
और बहुत से घर ऐसे हैं यहाँ पर तो ताला लग रहे हैं, ये कह रहे हैं कि पानी नहीं आ रहा उन घरों में और इसलिए घर छोड़ के जा रहे हैं।
कति नहीं आ रहे आड़ तो ऊँचे गली है जब प्रेशर ना छोड़ेगा तो पानी आप ना आवे प्रेशर की छोड़े है। दो जगह एक बार छोड़े है।
अच्छा अच्छा। हाँ।
क्लाउड के।
क्या नाम है?
नाम रिंकू।
यो सप्लाई का पानी आवे है?
सप्लाई का पानी कोने अंता कती।
कि कितने दिन में आवे है वो?
चार पाँच दिन में तो यो पानी आवस है और यो भी ना चढ़ता मार तो कती को ना चढ़ता।
फिर अधिकारी तो नहीं कही कि तो पानी आवे है ना आवे
अधिकारी तो कह दी हैं सब हाथ ला दी बता।
फिर सरपंच भी नहीं आता ही बने पास देखने भाई के
ना कोई ना अंता सरपंच आड़े। सरपंच तो हमने देखे ना लिया सच पाछे।
बनने के बाद आया ही नहीं है।
हाँ हाँ। हाँ पहले खूब अंडिया ना अंता कती।
तो फिर पानी मोल लेगा पियो।
पानी लिया भर भर के नहर पर ते नलकिया का। मोटरसाइकिल पे लिया यो तेल और पक्का खाम खाई का। पानी के मारिया ये लग रहे मेरे जेठ का छोड़ के घर ना कती।
क्यों? अच्छा पानी नहीं आता तो घर छोड़ के चले गए।
और क्या करें जब पानी ना आता बता कितना भर कर लिया करना ते। मार नहीं आता एक टोपा भी।
क्या नाम है?
धन्नो।
सप्लाई का पानी आवे है?
कोई ना अंता।
जब पहले बताऊं प्राइवेट कनेक्शन थे जब आकर तक क्या बात से?
पराठ तो आया करदा।
हाँ।
सरकार तो अंता है कौन जितने पाइप दब्बे हाड़ा
कद्दे भी पानी नहीं आया।
हाँ है कौन आया?
फिर इस सरपंच नहीं करता इस बारे में कोई भी कार्रवाई?
सरपंच ने कुछ ना करदा। अरे ये पराठ सरकार लाग रही है पराठ लाग रही।
तो कितने टाइम तक समस्या हो रही है पानी की?
कई साल तो अब दिन तक उससे दिन तक समस्या हमारी तो।
कोई सुनने वाला नहीं है।
हाँ है कोई नहीं सुनता हमारी तो।
फिर कितने लाओ तुम पानी?
कितने लेवा हम तो पत्थर तो डोवा कितने तो मटका में।
अच्छा, दूर तो लाना पड़ा है।
दूर तो लेना पड़ा तेरे कैसे का तो आड़े खाने पड़ा खरे पानी लेवा। खरे अपने घर घर में ला रहे वो तनका वो ताला मुंदेंगे।
हाँ बहुत आदमी है जिनका घर पर ताला लाग रहा है क्यों लाग रहा है?
फिर लग रहा इब ना होगा तो तारे लागेंगे जब ना होगा पानी समस्या हो रही कौन रहोगा?